हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आपका अपना YouTube channel chemistry point Purnia में। आज हम लोग मॉडल सेट का, आज हम लोग जो ये मॉडल सेट है, मॉडल सेट यानी दूसरा करने वाले हैं। इससे पहले वाला जो है हम लोग एक मॉडल सेट किए, आज और दूसरा मॉडल सेट कर रहे हैं। और देखिए इसको क्या है कि आपको ये सब के बारे में बताया गया है कि इसमें कितना समय लगता है, कुल प्रश्न कितने रहते हैं और इसमें ऑब्जेक्टिव प्रश्न रहेंगे एक से बयालीस तक, जिसमें आपको पैंतीस बनाने हैं। तो जिसमें हम लोग पहला क्वेश्चन शुरुआत करते हैं। आखिर भाई पहला क्वेश्चन क्या है, पहला क्वेश्चन पर अब हम लोग अटैक करते हैं। ध्यान से सुनिएगा, देखिएगा और समझिएगा। अगर आपको अच्छा लगता है तो आप जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। आपके स्क्रीन पर देखिए पहला क्वेश्चन है, आपको दिख रहा होगा। पहला क्वेश्चन है, एफसीसी घनीय एकक कोष्ठिका में हर फलक केंद्र में उपस्थित परमाणु कितने कोष्टक में साझा होता है। मतलब ये, मतलब ये कि फलक केंद्रित घनीय एकक कोष्ठिका जो होती है, यानी आपका एफसीसी जो होता है, एफसीसी जो होता है, इसके के फलक के केंद्र पर जो परमाणु होता है वो उपस्थित परमाणु कितने कोष्टक में साझा करता है, तो दो में, क्योंकि मैंने आपको बताया था एक परमाणु मिलकर दो यूनिट सेल को करेगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दो इकाई कोष्टक। फिर अगला क्वेश्चन है, घनाकार क्रिस्टल में ब्रेवे जालक की संख्या होती है, ब्रेवे जालक होता है चौदह, ठीक। अगर यही मूल तंत्र पूछता तो सात होता है, क्रिस्टल तंत्र पूछता सात होता है, वो कैसे, C T O M H R T, C T O M H R T, ये आपका जो है मूल तंत्र है या क्रिस्टल तंत्र है। अब अगला क्वेश्चन आते हैं, अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, समझ में आ रहा है एकदम अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं है। अब
सर आंसर तीन होगा इसका। आंसर तीन होगा इसका घनाकार है।
ओ
तीन होगा।
हाँ, घनाकार क्रिस्टल, सॉरी, यहां देखिए घनाकार क्रिस्टल है यानी क्यूब है, क्यूबिक है, क्रिस्टल में ब्रेवे जालक, अगर केवल ऐसा रहता ब्रेवे जालक की संख्या कितनी तब चौदह मारते, और यहाँ घनाकार पूछ रहा तो हमारा आंसर क्या होगा, तीन होगा। अब आगे बढ़ते हैं, तीसरा क्वेश्चन आपके दिख रहा होगा। तीसरा क्वेश्चन है स्क्रीन पर कि शुद्ध जल का पीएच मान होता है, शुद्ध जल का पीएच मान सात होता है। आप लोग कुछ मत बोलो, शुद्ध जल का पीएच मान कितने होते हैं, सात होते हैं। कहता ऑक्सीजन और ओजोन क्या है, ऑक्सीजन और ओजोन एक दूसरे का अपरूप है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, यानी अपरूप है। ऑक्सीजन और ओजोन क्या है, एक दूसरे के अपरूप है। फिर कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एक फेराड विद्युत धारा प्रभावित करने पर, प्रवाहित करने पर प्राप्त मात्रा बराबर होगा, यानी जब एक फेराड विद्युत जो है धारा को प्रवाहित करते हैं तो क्या होता है, तो पहला ऑप्शन है एक ग्राम समतुल्य, एक ग्राम मोल, ए विद्युत रासायनिक तुल्यांक आधा ग्राम। तो हमारा सही आंसर होगा विद्युत रासायनिक तुल्यांक। क्या होगा? विद्युत रासायनिक तुल्यांक। और आप ये भी जानो कि एक फेराड बराबर होता है छियानवे हजार पाँच सौ कुलम। कितने होते भैया? छियानवे हजार पाँच सौ कुलम। ये एक फेराड बराबर होता है, एक फेराड बराबर छियानवे हजार पाँच सौ कुलम। अगला क्वेश्चन की ओर आते हैं, इसका सही आंसर हो जाएगा सी। और अगला क्वेश्चन कहता है किसका ऑक्सीकरण विभव सबसे अधिक होता है? किसका ऑक्सीकरण विभव सबसे अधिक होता है? तो ऑक्सीकरण विभव सबसे अधिक देखने के लिए इसका वैल्यू को याद रखना होगा, नहीं तो सक्रियता श्रेणी को याद रखना होगा, यानी इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज को याद रखना होगा। उसके लिए हम लोग ट्रिक दिए हैं, हाँ, एल आई के लिखबै सर क्या नाम है, इसे हम लोग ट्रिक बनाए थे, आपको देंगे इसका ट्रिक, सक्रियता श्रेणी का ट्रिक देंगे। तो इसमें देखो ये जो हाइड्रोजन से नीचे है ये, और माइनस में जिसका जितना एस आर पी वैल्यू ज़्यादा है वो अधिक अधिक होता है, ऑक्सीकरण विभव उसका अधिक होता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर हमारा क्या होगा? मैग्नीशियम का होता है टू पॉइंट थ्री सिक्स वोल्ट, ये एस आर पी वैल्यू होगा। एस आर पी वैल्यू के अकॉर्डिंग ही, एस आर पी वैल्यू के अकॉर्डिंग ही इसको देखा जाता है। पैर को घिसटने की क्या जरूरत है, पैर उठा के चलो ना। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है, एसआरपी वैल्यू देखा जाता है उसमें इस तरह के क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है 0.5 एम्पियर की विद्युत धारा 30 मिनट तक, यानी आई दिया हुआ है कितना 0.5 एम्पियर और टाइम कितना दिया है 30 मिनट तक। कॉपर सल्फेट के विलयन में प्रवाहित करने पर कॉपर निक्षेपित होगा। तो ये फैराडे के प्रथम नियम से है और फैराडे का प्रथम नियम एम बराबर फॉर्मूला बताए थे जेड आई टी जिट, एम बराबर क्या बताए थे जेड आई टी जिट, और जेड का वैल्यू रखेंगे A by X into F Guna I Guna T. अब देखिएगा इसको अगर हम सॉल्व करें, अगर इसे को अगर हम सॉल्व करें देखिए क्या होगा। ए के जगह पे इसका द्रव्यमान दिया गया है तिरसठ पॉइंट पाँच बटे इसकी संयोजकता दो, फेराड का मान छियानवे हजार पाँच सौ गुना करेंगे आई जीरो पॉइंट पाँच, टी करेंगे तीस मिनट है तो छः, तीस गुना छः साठ कर देंगे, सेकेंड में लेंगे और ये सभी को सॉल्यूशन करेंगे, जो आएगा वही आपका सही आंसर होगा। तो हमको, हम तो इसका आंसर आपको कैलकुलेट करना होगा ना, तो यहाँ कैलकुलेट करने के बाद जो आएगा वही सही, सही आंसर होगा। समझ आ रही बात? तो अब चलिए अगला, अगला प्रश्न में चलते हैं। ये सातवां प्रश्न था, अब देखिए आठवां प्रश्न में चलेंगे हम लोग। आठवां क्वेश्चन अब आपके स्क्रीन पर आप देखिएगा, आठवां क्वेश्चन क्या कह रहा, देखिए आठ आठ नंबर के क्वेश्चन आपके कह रहे हैं कि C S three C O O C two S two S two O plus इतना रिएक्शन के लिए कोटि है, अभिक्रिया की कोटि कहता है। तो इस तरह की अभिक्रिया की कोटि जो होगा तो इसको हम लोग के डिजाइन करते थे, याद रखिए अभिक्रिया की दर आर बराबर करते थे के इंटू, है ना, इसका सांद्रण हो जाएगा C S three C O O C two H five, इसका सांद्रण हो जाएगा इंटू एच टू ओ का सांद्रण होगा। लेकिन इस तरह की अभिक्रियाएं जब होती थी तो ये होता है छद्म यूनिमोलिकुलर रिएक्शन, छद्म यानी झूठा, तो इसका पावर वन हो जाएगा, इसका पावर जीरो हो जाएगा, यानी कोटि जब हम लोग निकालते हैं तो पावर को जोड़ते हैं तो एक प्लस दो हो जाएगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक, यानी यह प्रथम कोटि की अभिक्रिया का उदाहरण है। जिसमें भी जो भी जल अपघटन अभिक्रियाएं होगी वो कौन होगी, प्रथम कोटि का अभिक्रिया का उदाहरण होगा, है ना। फिर कहता प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए, प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए, प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक का मात्रक है। तो हमने वेग स्थिरांक का मात्रक निकालने के लिए एक फार्मूला बताए थे मैजिकल, मोल के पावर वन माइनस एन। फिर से देखिए, हमने एक फार्मूला बताया था, बातचीत क्या कर रहे हो जी, मोल के power one minus N, litre के पावर एन माइनस वन और प्रति सेकेंड। तो जहां जहां वन एन है यह अभिक्रिया की कोटि को दर्शाता है, एन के जगह पे आप एक ले लेंगे, क्योंकि आपका क्वेश्चन पूछा गया है प्रथम कोटि अभिक्रिया। क्या पूछा गया है, प्रथम कोटि अभिक्रिया, तो यहाँ पर वन लेंगे तो मोल के पावर हो जाएगा वन माइनस वन, लीटर के पावर होगा वन माइनस वन और पर सेकेंड, इसका वैल्यू वन आ जाएगा, इसका वैल्यू वन आ जाएगा, हमारा सही आंसर होगा पर सेकेंड। देखिए ऐसा ऑप्शन में है तो C answer is the correct answer. कहता है उत्प्रेरक एक वस्तु है जो, उत्प्रेरक क्या करता है?